पार्टी के पास मोदी नाम केवलम है, सवाल नंबर एक। लेकिन ऐसा लगता है कि मोदी नाम केवलम तो है ही, लेकिन भ्रष्टाचार पर आप वार भी करना चाहते हैं, लेकिन टारगेट सिर्फ विपक्ष को लग, विपक्ष को टारगेट पे सिर्फ विपक्ष है। चालीस सेकंड।
देखिए अमित जी, आपने बताया कैसे व्लादिमीर पुतिन जी ने भी नरेंद्र मोदी जी की तारीफ करी है, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि विदेश में जिसका बज रहा है डंका और विपक्षियों की जिसने लगा दी है Lanka, वो नाम कौन है बोलो?
जी।
मोदी जी वो नाम है। और ये वाकई हमारे लिए गर्व की बात है कि छाती हमारी छप्पन इंच की हो जाती है। जो ये भ्रष्टाचारी सारे भ्रष्टाचार के गोंद से जुड़े हुए थे, आपने एक फिल्म देखी होगी जिसमें एक क्राइम मास्टर गोगो था, आया हूं तो कुछ तो लेके जाऊंगा, तेरी जेब में अठन्नी पड़ी है तो वो भी चुरा के ले जाऊंगा।
जी।
ये वही लोग हैं। और आज मोदी जी कह रहे हैं जनता ने आशीर्वाद दिया है तो अठन्नी चुराई है वो निकाल के जनता के पास दे के जाऊंगा। ये ईमानदारी का सर्टिफिकेट है और इसलिए हमारे लिए गर्व की बात है। दूसरी बात, ये सबको पता था कि तीन दिसंबर को इनको करंट लगेगा। अमित जी वाकई ये नहीं पता था कि इनके ट्रांसफार्मर फुक जाएंगे, फुक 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 सब उड़ गए बेचारे। क्यों? आप सोचिए, नेता अपना मुंह काला कर रहे हैं कांग्रेस। अरे स्वामी जी का तो थोड़ा सा मतलब काला नहीं हुआ, अरे तो यही तो
स्वामी जी तो आचार्य हैं भाई, अगर इनका मुंह काला हुआ तो धर्म का मुंह काला हो रहा है फिर।
सोचिए और सोचिए, अगर आपने कितनी बड़ी बात कह दी, वो सतीश जारकीहोली जो कहता है हिंदू गंदा शब्द है, हमारे भाई कन्हैया का सर तन से जुदा हो गया और अशोक गहलोत सोते रहे, तो ऐसे कुंभकर्ण को बाहर उखाड़ के फेंक दिया जनता ने। यह गर्व की बात है हमारे लिए।
जी।
तीसरी बात, एक बात और, एक बात और बता दूं आपको, आपने म...
आ, जी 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 आज आप फॉर्म में है पूरे। हाँ
नहीं देखिए ऐसा है क्या, भारतीय जनता पार्टी में हमारे जो नेता हैं नरेंद्र मोदी जी, तेंदुलकर, विराट कोहली, द्रविड़, धोनी, सबको मिला दीजिए, वो शक्ति वो ऊर्जा राष्ट्र के प्रति प्रेम है वो तो नरेंद्र मोदी जी का है।
जी
उनका प्रवक्ता, उनका प्रवक्ता कैसे ना जो है जोश में हो और जनता के दिल की आवाज मैं जानता हूं। मैं अंत करूंगा एक बात कह के, mahua moitra की आपने बात करी, चाहे गांधी परिवार हो, चाहे उधर अखिलेश यादव हो उनका परिवार हो, चाहे mahua moitra हो, चाहे कोई और हो, चाहे पापी आपके अरविंद केजरीवाल हो, कानून से ऊपर नहीं हो।
जी। जी।
संसद की गरिमा को भंग करोगे तो निष्कासित भी होगे, निकाल भी दिए जाओगे।
ठीक है, मैं मैं जी मैं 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 कह रहा हूं आचार्य जी आपके पास आता हूं।
यह होना चाहिए लोकतंत्र में जो अब हो रहा है।
आज आपके लिए बहुत बड़ा दिन है, आपको राम मंदिर आ, में जब प्राण प्रतिष्ठा करी जाएगी उसका न्योता मिला है, ये वाकई देश के लिए भी गर्व की बात है। लेकिन वो विषय अलग है, लेकिन मैं इस एक विष, इस विषय को छूना चाहता हूं। इनका जोश तो हाई है और आपके यहां मुंह काला कलाई है, मतलब मैं इसलिए ये बोल रहा हूं कि आपके नेता ये कर रहे हैं। और ये सवाल मैं आज इसलिए आपसे पूछ रहा हूं कि आपको लगता है भ्रष्टाचार को लेकर पूरा गठबंधन फंस रहा है, कहीं mahua moitra है, कहीं एक सांसद के घर से 200 करोड़ रुपए कैश निकल आए हैं। 200 करोड़ क्या, मुझे नहीं लगता किसी ने 2 करोड़ या कैश देखे होंगे, लेकिन 200 करोड़ कैश निकल आए। आचार्य जी, कैसे बचिएगा इन सब चीजों से?
और देखिए amish devgan जी, दो तीन बात हैं। पहली बात यह है, भगवान श्री राम की जन्मभूमि के मंदिर के उद्घाटन समारोह, प्राण प्रतिष्ठा समारोह में मुझे श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ने मुझे आमंत्रित किया है। बल्कि मैं इसको आमंत्रण नहीं मान रहा हूँ, मैं इसको अपने पूर्व जन्मों के प्रारब्ध के पुण्यों का फल मांग रहा हूँ और भगवान की कृपा से
बहुत बढ़िया, जोरदार तालियां इस बात पर। जी
इसका मैं आभार प्रकट करता हूँ। दूसरी बात यह है कि मैं आज थोड़ा सा चिंतित हूँ। चिंतित इस बात से हूँ कि पुतिन रूस के राष्ट्रपति हैं, उन्होंने हमारे देश के प्रधानमंत्री की तारीफ कर दी है, तो हमारे देश में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो पुतिन को भी कहेंगे कि तुम भाजपाई हो। कहीं पुतिन को भाजपाई होने का वो सवाल ना खड़ा कर दें। हमारे हैं कुछ ऐसे वामपंथी मित्र जो ये कहेंगे पुतिन भी भाजपा ज्वाइन करेगा। नहीं, उधर मत देखिए, भदौरिया जी भाज-, वो वामपंथी नहीं है।
भदौरिया जी तो नीचे देख रहे थे।
हाँ, नहीं नहीं।
जी
दूसरा, अब तीसरा पॉइंट आया आपका कि ये पैसा मिला, ये मिला, वो मिला, बिल्कुल ठीक है। दो चार करोड़ रुपया तो एजेंसियां रख देती हैं, जैसे हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में एक, एक टेम्पो में रख दिया था, लेकिन ये दो सौ करोड़ की रकम है, तो मैं इसे ऐसे नहीं मानता, ये नहीं कहूँगा कि एजेंसियों ने रख दिया होगा, ज़रूर कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। लेकिन हमें इस देश की, न्यायपालिका पर, एजेंसियों पर पूरा भरोसा है। मुझे ऐसा लगता है कि गौरव भाटिया जी शायद ज़्यादा जानते होंगे कि इन्होंने चुनाव के बीच में कहा था, भाई भूपेश बघेल जी को पाँच करोड़ छः करोड़ रुपया जो है वो कैश पकड़ा गया कि ये बघेल जी का है। फिर कहा कि हम किसी एक महादेव ऐप आया कि जी पाँच सौ कुछ करोड़ रुपया हमने चीफ मिनिस्टर को दिया। अब चुनाव खत्म हो गया, रिजल्ट आ गया, कांग्रेस हार गई, बीजेपी जीत गई। क्या गौरव भाटिया जी वो जो आपने आरोप लगाया और जो धन मिला उसकी कार्रवाई या उसकी जांच कहीं आगे तक बढ़ाएंगे, या सिर्फ हमारे नेताओं को बदनाम करने के लिए ये हथकंडे आप अपनाते हैं? ये मेरा सवाल है।
ओके गौरव भाटिया, ये
धन्यवाद। हाँ,
गंभीरता से।
जी, ये सारे भ्रष्टाचारी विपक्ष में ही है।
मैं पहले तो बधाई दूंगा कि इन्होंने अपने पिछले जन्म में जो पुण्य किए हैं उसका प्रारब्ध है, लेकिन किसी ने पाप भी किया है और वो प्रायश्चित कर रहा है। जिसने कहा भगवान राम काल्पनिक हैं, वो कौन है? बावन साल के अपरिपक्व नेता राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी। और मैं आपको बता दूं, अगर भारत में रहना है तो ईश्वर और भगवान राम कहना है, यही हमारे डीएनए में है, यही हमारी सोच है, यही हमारी संस्कृति है। दूसरी बात, भाई साहब ने कहा कि आपने महादेव ऐप पे आरोप लगाए। आचार्य जी, बड़ी विनम्रता से मैं आपको बताता हूं, महादेव ऐप का जो आपने घोटाला किया, और घोटालेबाज तो कांग्रेस पार्टी है, उनके डीएनए में घोटाला है, कोई बड़ी बात नहीं है। सोनिया गांधी और राहुल गांधी में बात हो, मां और बेटा एक दूसरे के साथ घोटाला कर दे, राहुल गांधी कहे कि 100 करोड़ रुपए आने हैं, आए हो 200 करोड़, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन मैं बता दूं, एजेंसियां अपना काम कर रही हैं, वो अब सीबीआई पिंजरे का तोता नहीं रही जो आपके समय में थी, और ऐसी कार्रवाई होगी जैसा हम लोग कहते आए हैं। जनता ने चोट मारी वोट की, सीट से हट गए, कोई बड़ी बात नहीं है।
जी
जांच एजेंसियों के पास सारे प्रमाण होंगे, जेल की सलाखों के पीछे चक्की पीसिंग ऑल्सो। और दूसरी बात, कर्नाटका में आप भी तो कहते थे 40% सरकारा, क्या कार्रवाई करी आपने? कोई कार्रवाई नहीं करी, क्योंकि ये भ्रष्टाचारी जहां जाते हैं वहां पे भ्रष्टाचार करते हैं। आप सोचिए, 9 अलमारियां और 200 करोड़ रुपया, 200 करोड़ रुपया काला धन जो आज मिला है IT department को, ये जनता का है, ये युवाओं का है, ये हमारी बहनों का है, हमारे भाइयों का है, और उन्हीं को जाना चाहिए।
जी एक जी जी जी
और मोदी जी ने कहा है, एक गारंटी है कि एक भ्रष्टाचारी छूटेगा नहीं, गर्दन से टांग देंगे और एक एक रुपया वसूलेंगे। ये है मोदी जी की गारंटी।
मैं मैं पीएम के मैं मैं, मैं पीएम के ट्वीट पर आता हूं। आचार्य जी, पीएम ने ट्वीट करा कि देशवासी नोटों के ढेर को देखें और इनके नेताओं के ईमानदारी के भाषणों को सुने, जनता से जो लूटा है उसकी पाई पाई लौटानी पड़ेगी, ये मोदी की गारंटी है। आज सदन के अंदर देखा, यानी शुक्रवार को हमने सदन के अंदर देखा, सदन के जब बाहर आई mahua moitra तो सोनिया जी पीछे खड़ी थी और mahua moitra अपने आप को जस्टिफाई कर रही थी कैश फॉर क्वेरी के मामले में। क्या कहना चाहते हैं आचार्य जी आप?
देखिए, इसके दो पहलू हैं, एक है नैतिकता, शुचिता, दूसरा है राजनीति का पहलू। तो नैतिकता के आधार पर तो मैं समझता हूं कि ये सब चीज़ें ठीक हो सकती हैं, लेकिन राजनीतिक दृष्टिकोण से तो महुआ, mahua moitra को, मोइत्रा को इसका लाभ मिलेगा। उन्हें आपने लोकसभा की सदस्यता उनकी खारिज कर दी, वो फिर चुनाव जीत के आ जाएंगी, फिर क्या करोगे?
पर नैतिकता सही है ये?
नहीं, मैं तो नैतिकता के दृष्टिकोण से ठीक नहीं मानता। अगर कोई सांसद इस तरह की हरकत करता है तो मैं उसके पक्ष में नहीं खड़ा हूं, क्योंकि संसद में जो पहुंचता है उस पर हमारा फेथ होता है, हमारे भारत की जनता उस पर फेथ करती है। और भारत की संसद इसलिए है कि भारत के जनमानस की समस्याओं को, भारत की जनता के दर्द को वहाँ उठाया जाए। भारत की संसद इसलिए किसी भी संसद के सदस्य को अनुमति नहीं देते कि किसी से कॉन्स्पिरेसी करो, किसी से डील करो। लेकिन आ, मुझे नहीं लगता कि mahua moitra जैसी सीनियर लीडर ने ऐसा कुछ किया होगा, मगर अगर संसद की समिति ने इस तरह की कोई बात की है तो मैं संसद के फैसले पे, लोकसभा के स्पीकर के फैसले पे उंगली उठाने वाला मैं कौन होता हूं?
जी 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 रा, जी राजेश रा, राजेश गुप्ता और अनुराग भदौरिया, मैं आप दोनों के पास आता हूं। राजेश गुप्ता, आपसे मैं जानना चाहता हूं, ऐसा लग रहा है कि इंडिया गठबंधन, मतलब अगर सीटों पे बात होना हो लेकिन भ्रष्टाचार पे अगर वार होता है तो इंडिया गठबंधन में हाहाकार मच जाती है, उसमें एका जरूर हो जाता है।
देखिए, इतना
और आपको भी लगता है मोदी की गारंटी चलती है इस देश में,
मुझे लगता है कि अगर आप पिछले कुछ दो तीन सालों में जाएंगे तो ये जो शब्द आप सुनते हैं गारंटी, ये बनाया ही आम आदमी पार्टी के द्वारा है। अगर आप 2020 का इलेक्शन देखें तो अरविंद केजरीवाल जी ने इस शब्द को बार बार इस्तेमाल किया कि अरविंद केजरीवाल की एक गारंटी है, तो मोदी जी ने हमारा वो शब्द ले लिया, अच्छी बात है, ले लें, कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन ले ली नहीं लिया, तीन राज्य भी ले लिए।
लेकिन कोई बात नहीं, तीन राज्य में इतनी पुरानी पार्टी है, जो इतनी पुरानी पार्टी है, देखिए 1984 में उनके पास भी दो ही सांसद थे।
जी,
हमारी पार्टी 10 साल पुरानी पार्टी है, 10 साल में दो राज्य है, एक राज्य को तीन बार जीत चुके हैं।
वो भी कांग्रेस से लिए, वो भी कांग्रेस से लिए।
तो